स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। आईटीआई पास आउट कैंडिडेट्स के लिए ncl यानी नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड की तरफ से बम्पर अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी आ चुकी है 2023-24 के लिए। तो जो भी कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल हो रहे हैं, सिर्फ फॉर्म भरने के लिए 10 दिन का मौका दिया गया, आप लोग ये फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। कंप्लीट नोटिफिकेशन देखेंगे एंड Official Websit का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, यहाँ से आप लोग डायरेक्टली जाके नोटिफिकेशन को देख सकते हैं। और जैसे ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट होगा, आपको फॉर्म भरने का वीडियो भी प्रोवाइड कर देंगे, जिससे आप स्टेप बाय स्टेप अपने मोबाइल फ़ोन से आसानी से फॉर्म फिलअप कर सकें। तो आइए यहाँ पे कैरियर सेक्शन में चलते हैं, देखते हैं नोटिफिकेशन और डाउनलोड करके उसकी पूरी डिटेल देखते हैं कौन-कौन से कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल होंगे फॉर्म भरने के लिए। कैरियर पोर्शन में जैसे आप अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग में आएंगे, यहाँ पे आप देखेंगे वैकेंसी जो है उसकी डिटेल यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सेकंड नंबर वाला जो पोर्शन है वो ट्रेड अप्रेंटिसशिप की नोटिफिकेशन है, उसको हम लोग यहाँ पे डाउनलोड कर लेंगे। Official Websit है, इसका लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप डायरेक्टली यहाँ पे पहुँच सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो आपसे एक रिक्वेस्ट होगी, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा, जिससे आपको सभी तरह की अपडेट और इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। और ऐसी सभी अपडेट, इन्फॉर्मेशन व पीडीएफ के लिए आप जुड़ सकते हैं tech study ITI Telegram channel पे। डिस्क्रिप्शन में लिंक है वीडियो के, वहाँ से आप ज़रूर जुड़िएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट, अगर आप गवर्नमेंट जॉब की आईटीआई के एग्जाम की अच्छी तैयारी करना चाहते हैं तो tech study ITI का मोबाइल एप्लीकेशन है, उसका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, या आप प्ले स्टोर पर जाके वहाँ से भी उसे डाउनलोड कर सकते हैं। ये है आपका यहाँ पे डिटेल नोटिफिकेशन ncl यानी नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड की तरफ से जारी किया गया। ये एक मिनी रत्ना कंपनी है जो कि एक सब्सिडरी आपका कोल इंडिया लिमिटेड का, ठीक है, कोल इंडिया लिमिटेड की एक सब्सिडरी है। इसमें आईटीआई, एनसीवीटी या SCVT pass out candidates form भर सकते हैं, लेकिन एक कंडीशन है कि आपने आईटीआई ऐसी जगह से की हो कि आपका आईटीआई या तो उत्तर प्रदेश में या तो मध्य प्रदेश स्टेट में आता हो, यानी यूपी एंड एमपी के जो आईटीआई कॉलेजेज हैं वहाँ से अगर आपने आईटीआई पास की है तो आप फॉर्म भर सकते हैं। आप रहने वाले कहीं के भी हों, बट आपने आईटीआई यहाँ से पास की हो, तभी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे अगर वैकेंसी की बात करें तो इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक में 13 पोस्ट है, एक साल की अप्रेंटिसशिप है, आठ हज़ार पचास रुपये स्टाइपेंड मिलेगा। इलेक्ट्रीशियन की 370 पोस्ट है, आठ हज़ार पचास रुपये स्टाइपेंड। फिटर की पाँच सौ तिरालीस, वेल्डर की एक सौ पचपन, काफ़ी भयंकर वैकेंसी वेल्डर की भी सतहत्तर सौ रुपये मिलेगा। मोटर मैकेनिक व्हीकल की सैंतालीस पोस्ट है, आठ हज़ार पचास और ऑटो इलेक्ट्रीशियन की बारह पोस्ट है, आठ हज़ार पचास रुपये मिलेगा। ग्यारह सौ चालीस पोस्ट पे टोटल अप्रेंटिसशिप ये निकाली गई है। अब यहाँ पे अगर बात करें पोजीशन जो अवेलेबल है यहाँ पे अलग अलग कैटेगरी में, तो ये कैटेगरी वाइज ब्रेकअप भी यहाँ पे दे दिया गया है। ये है आपका मध्य प्रदेश रीजन की वैकेंसी, ठीक है, ये है मध्य प्रदेश रीजन की वैकेंसी, टोटल है छः सौ इक्कीस। एंड अगली है यूपी रीजन की वैकेंसी, यहाँ पे है टोटल पाँच सौ उन्नीस, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, पाँच सौ उन्नीस और छः सौ इक्कीस पोस्ट है टोटल, ग्यारह सौ कुछ वैकेंसी आपकी बन जाती है। एंड यहाँ पे जो कैंडिडेट फिजिकली डिसेबल्ड कैटेगरी में आते हैं वो यहाँ पे अपना ट्रेड देख लें, कौन में किस ट्रेड में कौन कौन सा यहाँ पे जो डिसेबिलिटी है वो एलिजिबल है, उसको आप लोग एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। जनरल एलिजिबिलिटी जो हमने पहले ही आपको बताया कि आपने I T I, N C V T, S C V T से किया हो लेकिन आपका इंस्टीट्यूट यूपी या एमपी स्टेट में आता हो तभी आप फॉर्म भर सकते हैं। एंड सबसे इम्पॉर्टेंट, ऐसे कैंडिडेट्स को प्रायोरिटी मिलेगी जो उत्तर प्रदेश के सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट से आईटीआई पास किए हों या एमपी के सिंगरौली डिस्ट्रिक्ट से। इनसे जब पूरा नहीं होगा सीट तब बाहर के अदर जो डिस्ट्रिक्ट के कैंडिडेट हैं उन्हें यहाँ पे मौका दिया जाएगा। एज लिमिट है अट्ठारह से छब्बीस साल रखी गई। कट ऑफ डेट है आपकी इकतीस अगस्त दो हज़ार तेईस। अपर एज लिमिट में छूट मिलेगी एस सी एस टी को पाँच साल की, ओ बी सी को यहाँ पे तीन साल की अपर एज लिमिट में छूट मिल जाएगी। इसके अलावा जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है आपकी, इस अप्रेंटिसशिप का फ़ायदा क्या मिलेगा तो उसको भी हम लोग लास्ट में बात करेंगे, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि आप कहीं अप्रेंटिसशिप करें तो उसका बेनिफिट आपको पता हो कि अप्रेंटिसशिप का एटलीस्ट बेनिफिट आपको क्या मिलेगा। सिलेक्शन कैसे होगा, तो सिलेक्शन आपका जो है, जो आईटीआई में कैंडिडेट्स पास हुए हैं, ठीक है, यूपी एंड एमपी में, उन्हीं को यहाँ पे शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। एंड सिलेक्शन आपका जो है मेरिट के बेसिस पे किया जाएगा और मेरिट आपकी बनाई जाएगी आईटीआई में आपने कितने नंबर प्राप्त किए हैं एंड मैट्रिकुलेशन में, ठीक है। देखिए, each respective applying individual candidate in the respect of their post applied. तो आईटीआई एंड मैट्रिकुलेशन दोनों के एवरेज से यहाँ पे जो है बनाई जा सकती है आपकी मेरिट लिस्ट। इस तरह से रेलवे में आपकी बनाई जाती है दोनों के एवरेज में, ठीक है। एंड एक चीज़ और है यहाँ पे कि मैट्रिकुलेशन, ठीक है, एंड ट्रेड टेस्ट में आपके मिनिमम जो है, ठीक है, पचास परसेंट रहने चाहिए। यहाँ पे आपको forty nine point nine nine percent अगर है तो वो पचास परसेंट नहीं काउंट किया जाएगा, तो आपको बिना राउंड ऑफ किए बनाना है। पचास परसेंट का क्राइटेरिया तो नहीं है, लेकिन आपको बिना राउंड ऑफ किए अपना परसेंटेज भरना है। अगर आप उसको राउंड कर देते हैं राउंड ऑफ, तो फिर आपको दिक्कत हो सकती है मेरिट लिस्ट के टाइम पे। फॉर्म इसके ऑनलाइन मोड में भरे जाएंगे। फॉर्म अप्लाई करने का वीडियो हम आप सबके लिए प्रोवाइड कर देंगे। अप्रेंटिसशिप आपको अगर करना है तो एक चीज़ आप लोग ज़रूर कर लीजिए, apprenticeship India dot G O V dot in पर अपना रजिस्ट्रेशन करके पूरी हंड्रेड परसेंट अपनी प्रोफाइल को कंप्लीट करके रखिए आप लोग। फॉर्म भरने की अगर डेट की बात करें तो पाँच अक्टूबर दो हज़ार तेईस से फॉर्म भरे जाएंगे और लास्ट डेट होगी आपकी पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार तेईस। सिर्फ और सिर्फ दस दिन का मौका मिलेगा। एंड शॉर्ट लिस्टेड जो कैंडिडेट है उनकी वेबसाइट पे जल्दी लिस्ट भी पब्लिश हो जाएगी। फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपकी मेडिकल के बाद आपका फिर यहाँ पे ज्वाइनिंग करा लिया जाएगा। ये अप्रेंटिसशिप सिर्फ और सिर्फ एक साल की होगी। एक साल के बाद आपको अप्रेंटिसशिप से निकाल दिया जाएगा। एंड अब बात करें इस अप्रेंटिसशिप के फ़ायदे की, इसका आपको प्रॉफिट क्या मिलेगा।
तो देखिए इस अप्रेंटिसशिप का प्रॉफिट पहला है आपको एनएसी सर्टिफिकेट मिलेगा। एनएसी सर्टिफिकेट क्या होता है कि आपका एक अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट होता है। कई सारी वैकेंसीज ऐसी आती हैं जिसमें ITI plus one year apprenticeship मांगा जाता है फॉर्म भरने के लिए, जैसे भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड में भी आई थी वैकेंसी रिसेंट में। इसी तरीके से आपकी कुछ वैकेंसीज आती हैं आपके शिप बिल्डिंग इंडस्ट्री में, कुछ अप्रेंटिसशिप कुछ परमानेंट जॉब की वैकेंसी आपकी अभी आई थी इंडियन नेवी में, ट्रेड्समैन स्किल्ड की जो वैकेंसी आई थी नवल डॉकयार्ड में, उन सब में आईटीआई प्लस वन ईयर का अप्रेंटिसशिप मांगा जाता है अलग अलग ट्रेड में, तो वहाँ पे आप एलिजिबल हो जाते हैं फॉर्म भरने के लिए। दूसरा बेनिफिट ये है कि यहाँ पे अप्रेंटिसशिप करने के साथ आपकी जो लर्निंग होगी प्लस आपको जो स्टाइपेंड मिलेंगे, अगर उससे आप कुछ सेव कर सकते हैं, वैसे तो बहुत कम स्टाइपेंड मिलता है बट फिर भी अगर आप कुछ बचा सकते हैं तो उन्हें आप अपनी पढ़ाई वगैरह पे लगा सकते हैं, कुछ ऑनलाइन कोर्सेज, बुक्स ये सब परचेज कर सकते हैं, ये बेनिफिट होगा। तो अगर आप अप्रेंटिसशिप करना चाह रहे हैं तो बेहतर अप्रेंटिसशिप होती रेलवे की, बट आपका अगर वहाँ पे नहीं सिलेक्शन हो पा रहा है, मेरिट हाई जाती है, तो आप ये सब अप्रेंटिसशिप ट्राई कर सकते हैं। या अगर आपका फोकस है गवर्नमेंट जॉब, तो इस अप्रेंटिसशिप का एटलीस्ट किसी गवर्नमेंट जॉब में बहुत ज़्यादा वेटेज नहीं मिलेगा, जो हमने बताया एक दो डिपार्टमेंट वहीं मिलता है। ncl में ऐसी कोई परमानेंट वैकेंसी आती नहीं जिसमें अभी तक वहाँ के अप्रेंटिसशिप को मौका दिया गया हो, इन फ्यूचर में भी दिया जा सकता है। तो ये सारे चीज़ें आप ध्यान में रखते हुए अप्रेंटिसशिप के लिए अप्लाई कीजिएगा। अगर आप कहीं बहुत अच्छी बेहतर तैयारी अपनी कर रहे हैं तो आप चाहें तो एक साल अपना अप्रेंटिसशिप में ना भी दें, अपनी तैयारी पे उसे फोकस कर सकते हैं। बट अगर आप कुछ नहीं कर रहे हैं, आप तैयारी कर सकते हैं जॉब के साथ साथ, तो आप अप्रेंटिसशिप कंसीडर कर सकते हैं। लेकिन इस अप्रेंटिसशिप का रेलवे में आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा, ये चीज़ का आप लोग ध्यान रखिएगा। इसका बेनिफिट वही मिलेगा जहां आईटीआई के साथ अप्रेंटिसशिप कहीं मांगा जाएगा किसी भी डिपार्टमेंट से, उसी में आपको इसका बेनिफिट मिल पाएगा। थैंक यू वेरी मच, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में। चैनल के साथ जरूर जुड़िएगा, टेलीग्राम पे भी जरूर जुड़िएगा और tech study ITI mobile application install करना बिल्कुल मत भूलिएगा। थैंक यू वेरी मच, ख्याल रखिएगा अपना।